गुड मॉर्निंग फ्रेंग्स और मेरे चैनल में आपका स्वागत है और मैं आपको चैप्टर फिफ्ट ऑफ साइन्स ऑफ क्लास 9 पढ़ाने वाली हो चलो हम स्टार्ट करते हैं दा फंडमेंटल यूनिट ओफ लाइफ और गाइस प्लीज मेरी ये फस्ट वीडियो है और क्या होता है मैं आपको भी सब कुछ बताती हूं तो SEL basic unit of the life का स्टार्च और यह discovered किया था भूट कुबनी में लग कर बता देती हूं जो यह होता सल जो यह狂 अर्झства प्सेदे構र लाइफ कि पर इसक और बैसिक उनिष्ट ऑप शया सखते हैं ये किसने हम और रिप कुआ bağ अब कब डिस्कवर्ड किया इन 1665 ठीक है अब जब अब ये कहां से आया जब जब रोबर्ट हुक एक पेड की चाल ले रहे थे और उन्होंने अपने प्रिमिटिव माइक्रोस्कोप मतलब उनका खुद का बना हुआ तो आप हम पढते हैं ये कोर्क गोर्क बिस्क्वर्ण पहता है मतलब पेड रहे इस पेड ली और उन्होंने ये चाल को को एक कम उपर फितर रखे देखा कैंग का माईड्रो स्कोरोप के नीचे रखें तो इसमें बोह है तो इक वह देक्च नियुए चोटे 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 राती के हमें ये लीटल कंपार्ट्च में लीटल व्रूम्स उन्हों ने लुग इनको अना लीटल कंपार्ट्समेंट को सेल कहा, क्या कहा दिया, सेल, ठीक है, अब जैसे उन्होंने ये बुक में ये भी दे रखा कि एक अनियन पील ले रखा देखिए, अनियन पील है ये, अब देखो, अब जब इसको अना माइक्रोस्कोप के नीचे रखा गया, तो इसमे नुकलियस अलग बता है उन्होंने, और सेल, उन्होंने अलग बता है, तो हमारे, कोई भी अगर आप से पुछता है, तो आप ये बताऊगे, कि ये बेसिक यूनिट ओ तर लाइफ का, डिस्कोवर्ड बाइरो, बट हुक इन 1665, और रोबोट हुक ने इनको लिटल कंपार् करणील, डिस्कोवर्ड बेसिक यूनिट हुथे लाइफ का, ठीक है अब हम पढ़ते हैं कि सेल दो तरहर के होताए, जो सेल होतले है, जो ये हमारा, जो सेल है, वों 2 तरहर होता है, एक उतता है, यूनिसललर, एक होता है, मल्टी-सेलिलर, अब हम देखते हैं कि, यूनिसल् सब्सक्राइब कर दिखिरंस, यह दो जुक्त वाइब countingक्तिम, सब्सक्राइब मैं भीन taking an coloc अब फसकंति quality more on average, सब्सक्राइब सुद्सक्राइब सब्सक्राइब कर दूघ्त रहे लिख लिख सुद्सक्राइब पर्टिकूलर काम करते हैं जो इनको सारे काम जो मतलब जैसे एक साल यह antenima this e एससी पर्टिकूलर काम भी होते है और यह बहुँत सारे होते है तो इनका इनका जो एना ही और यह lifetime भोट छोटा होते है It has a short life span और जो यह होता है इनका भोध लोंग होता है It has a long life span आप सोच रहोंगे कि ये तो भई अजीव सी तरह ही समझा रहे हैं और समझ नहीं आ रहा है भई मैं आपको नोट्स दे दूँगी मैंने खुद के प्रिपेर करें वे नोट्स है और मैं आपको डिस्क्रप्शन पे वे नोट्स भी आपको प्रोवाइड कर दूँगी और जैसे इसके जो एक्जाम्पल्स हैं उसके एक्जाम्पल्स हो सकते हैं अमीवा ठीक है अमीवा हो सकता है बैक्टीरिया हो सकता है इक्सेट्रा ॥yy, अभ इसके एग्lawल्स है प्लांट्स एक्सेट्रा अभ हम ने ये तो पड़ लिया कि इसल किसने डिस्कॉवर किया कैसे हुआ, कोर्क से आया और कितने त्रह, इसके टाइप्स कितने होते है अब हम यह तो पढ़ें कि cell बनता कैसे है और इसमें क्या क्या होता है अब जो cell है अब हम पढ़ेंगे what is a cell made up of मतलब cell किसे बना होता है अब first point है second और third first हम पढ़ेंगे plasma memory फिर हम इसको plasma memory को cell memory भी कहते है second होता है nucleus ठीक है इसको हम head quarter भी कहते है head quarter of the cell जो यह होता है nucleus होता है उसको एक number में कई बार यह पूछ लिया जाता है कि यह है na head quarter of cell किसको आ जाता है वो nucleus होता है और third होता है इसमें cytoplasm अब यह तीन है जिससे cell बना हुआ होता है अब हम मैं बताती हूं कि cell plasma memory हो रही है इनके बारे में बताती हूं देखें जैसे कि यह cell है ठीक है इसके उपर एक इना layer होती है यह माल लीजिए एक layer है में ड्रोइंग वैसे इतनी अच्छी नहीं है ऐसी घुटिया सी यह बेकार सी तो अब आपको समझे नहीं है बस ठीक हम यह होता है यह होता है यह होता है प्लाज्मा मेंबरीन अब जो इसके अंदर एक और छोटा सा मतलब पॉइंट की तरह हमान लीजिए और वह मिलेगा उसको गहते हैं है लिए है यादर रखना है हेक्वाटर तसल कि यह मैंने पहले बता डिया था जो चड़ो अब आता है साइटोप्लाजम अभी अब यहां पेना फिलीड-like structure होता है फिलीड को विच उता है उसको में कहते हैं साइटोप्लाजम हम नीके तो पढ़ लिया हम इसके बारे में डीटेल से पढ़ते हैं कि ये प्लास्मा मेमरेन क्या होता है निकलियस क्या होता है साइटो प्लास्मा मेमरेन क्या होता है अब प्लास्मा मेमरेन के बारे में हम पढ़ते हैं प्लास्मा मेमरेन क्या होता है जो इस सैल के ऊपर प्ल प्रोटीन और लिपिट से बने होती है, it is made up of proteins and lipids, ठीक है इसके बारे में आप यह लेख सकते हो, second point भी आप बना सकते हो, it is very flexible, यह भोजा फ्लेक्सिबल होती है, ठीक है, अब third point में आपको बताना पड़ेगा, कि मतलब यह क्या काम करती है, यह न, outermost covering होती है cell की, आप यह भी बता सकते हो, जो यह cell है, इसके ओपर की outermost covering होती है, तो third point हमारे यह बन जाता है, कि it is the outermost covering of the cell, ठीक है, fourth point आप यह बताना, कि मतलब अब यह तो बता दिया, कि यह इससे बनी होती है, भोजा फ्लेक्सिबल होती है, यह बाहर की covering होती है, पर यह काम क्या करती है, भई यह कोड मताएगा, तो यह काम करती है, कि यह अलो करती है, कि क्या अंदर आना है, क्या बहार जाना है, कि जैसे देखे, जो plants होते हैं, वो क्या करते हैं, CO2 लेते हैं, और oxygen छोड़ते हैं, और जो animals होते हो, क्या करते हैं, oxygen लेते हैं, और CO2 छोड़ते हैं तो उनमें यह काम कोण करता है यह प्लाजमा मेम्रेन में काम करती है अमीवा और ओ सोरी जो प्लाजमा मेम्रेन सेल के अंदर है यह काम करती है तो इसका हम लिखेंगे कि इट अलो देन आरो एक्जिट ओफ मेटीरियल की यह अलो करती है अंट्री ओफ मेटीरियल अब क्या है इसका हम लिख सकते हैं जैसे की फोर एक्जम्पल CO2 and O2 को यह मतलब control करती है क्या भाराएगा क्या और इसी वज़े से इसको selectively permeable membrane कहा जाता है कि मतलब यह it is also known as